नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही चैनल education study point पर। दोस्तों, आज का जो आपका पेपर था, that means 10 जनवरी 2023, आज का जो आपका आपका पेपर था, यकीनन जैसे कल का था वैसे आज का था। लेकिन हाँ, एक चीज आज हमको देखने को ये मिला कि आपसे ये जब से ये नया पेपर हो रहा है, नए सेशन में, नए फेज में, 9 जनवरी से जो आपका जो पेपर कल से शुरू हुआ, फुल फॉर्म ज़्यादा पूछ रहे हैं। जैसे सीसीई का फुल फॉर्म पूछे हुए हैं, और नीचे मैं आपको भी दिखाने वाला हूं कौन-कौन सी चीज़ का इन्होंने फुल फॉर्म पूछ रखा है आपसे। तो पहले मैं टॉपिक्स पे चर्चा कर लेता हूं क्या इन्होंने पूछा है। दोस्तों, जीन पियाजे, हम कहते हैं ना, कुछ ऐसे टॉपिक्स होते हैं, कुछ ऐसे टॉपिक्स होते हैं जिनको बार-बार टच किया जाता है। वो टॉपिक कौन से हैं, इन्हें आप देख लें। जीन पियाजे हर बार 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 लगातार इनसे प्रश्न बना है। और जीन पियाजे पे जो प्रश्न आया था दोस्तों, वो आया था स्कीमा, संज्ञानात्मकता, संज्ञानात्मकता। और एक चीज मैं आपको और बता दूं, जिसका पेपर अभी नहीं हुआ है वो डेली शाम का एनालिसिस देख लिया करो कि जो भी आपको ये आपका रोज पेपर हो रहा है, इतना भी कर लोगे ना फिर भी पास हो जाओगे। तो स्कीमा आपको पता ही होता है, यस फॉर स्टोरेज, यानी जो भी बातें आप पढ़ते हो और आपके दिमाग में वो सेव होता चला जाता है दोस्त, वो क्या होता है आपका स्कीमा होता है। बात करें संज्ञानात्मकता की, तो जीन पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास के चार चरण दिए। संवेदी पेशी अवस्था 0 से 2 वर्ष, पूर्व संक्रियात्मक 2 से 7, मूर्त संक्रियात्मक 7 से 11 और अमूर्त संक्रियात्मक 11 वर्ष के लास्ट तक। अब मैं दूसरी बात आपसे करने वाला हूं दोस्तों, वाइगोत्स्की से क्या पूछा गया था। वाइगोत्स्की में दोस्तों दो प्रश्न थे, एक था जेडपीडी, मैं आपको बताने वाला हूं, ध्यान से देखिएगा। एक तो आपसे जेडपीडी पूछा गया और एक आपसे पूछा गया था भाषा संस्कृति समाज से संबंधित, भाषा संस्कृति समाज। यानी अगर ओवरऑल दोस्तों देखा जाए, जितना मैंने आपको पढ़ा दिया है, मैं इस बात को क्यों कहता हूं, मैं इस बात पे इसलिए बेटा जोर देता हूं कि जितना मैंने आपको कराया है, अगर पास होना है तो इतने पढ़ना।
ज्यादा कठिनतम प्रश्नों की तरफ ना भागें, जितना आपने पढ़ा है, जितना मैंने पढ़ाया है पर्याप्त है। बार बार रिवीजन कराया हूं, ध्यान रखना। सतत और व्यापक मूल्यांकन आया है, समावेशी शिक्षा आई है, अभी नीचे आपको पॉइंट दिखेगा सारा, तो आप जानते ही हो। वाइगोत्स्की में क्लियर कर दूं, अगर इन तीनों में से कोई भी वर्ड दिखता है तो वाइगोत्स्की मार दोगे। जबकि जेडपीडी के बारे में आप जानते हो, जेडपीडी के दोस्तों कई नाम हैं, हो सकता है कल के पेपर में इसका नाम अलग ढंग से आ जाए। संभावित विकास का क्षेत्र भी दोस्तों इसी को कहते हैं। क्या कहते हैं? संभावित विकास का क्षेत्र। दोस्तों इसी को समीपी विकास का क्षेत्र भी कहते हैं। समीपी विकास का क्षेत्र भी दोस्त यही होता है। और जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट तो आप जानते ही हैं। इसके बारे में कुछ और क्या आ सकता है वो भी मैं चर्चा कर देता हूं आपके सामने। जेडपीडी दोस्तों मैंने आपसे कहा था समस्या समाधान के दौरान, समस्या समाधान के दौरान किसी वयस्क के द्वारा लिया गया सहयोग ही जेडपीडी कहलाता है। मतलब मैंने कहा एक बच्ची है जो हाथी का एक खिलौना लेती है, उससे खिलौना टूट जाता है, वो तीन पैरों को जोड़ रही है, ये देखिए तीन पैर उससे सही जुड़ गए और चौथा पैर दोस्तों गलत जुड़ गया। अब यहीं पे वो खड़ी होकर बैठ के इंतजार कर रही है, सोच रही है अगर उसकी कोई हेल्प कर दे, यानी तीसरे पैर पे यहां वो खड़ी है, सोच रही है कि अगर यहां पे इसकी कोई हेल्प कर देता है तो यकीनन, अगर यहां पे इसकी कोई हेल्प कर देता है तो यकीनन वो उस चीज में सफल हो जाएगी। लेकिन हां, अब आपसे प्रश्न कैसे रहेगा? प्रश्न इस तरह रहेगा कि समस्या समाधान के दौरान किसी वयस्क के द्वारा लिया गया सहयोग कैसा होता है। दोस्तों सहयोग लास्ट में लेते हो, लेकिन ये जो सहयोग है ये अस्थाई है। क्या है? अस्थाई है। अब कहोगे सर जी कैसे? क्योंकि बेटा ये सहयोग अस्थाई है। अगर बच्चा दोबारा भी गलती करता है, इसी तरह समस्या आती है, उसे आप डांट दोगे, थप्पड़ मार दोगे, लेकिन उसे आप बताओगे जरूर। इसके फोल्डिंग जस्ट इसके विपरीत है। इसके फोल्डिंग में मदद आप शुरुआत में देते हो। मैंने कहा एक बच्चे का साइकिल चलाना सिखाना, शुरुआत में आप कैरियर को पीछे पकड़ते हो, पर जीवन भर आपको कैरियर नहीं पकड़ना पड़ता, मतलब मदद जीवन भर नहीं देना है, इसीलिए वो मदद अस्थाई है। तो याद रखना, वैलिड पॉइंट्स है। एनसीएफ 2005 पे टोटल 20 प्रश्न आए थे। मैं जितना आपको बोल दूं विश्वास माने बस पास होना है तो आपके लिए पर्याप्त है। एनसीएफ 2005 से भी आपके 20 प्रश्न बने थे, आप जानते हो। 5 लाइन याद रखना, कोई दिक्कत नहीं होगी। अक्षरशः आपके पेपर में प्रश्न आया था कि ज्ञान को अपनी जिंदगी से जोड़ना, ज्ञान को गतिविधि के द्वारा देना, ज्ञान को रट्टा मार प्रणाली से दूर ले जाना, ज्ञान को मूल्य परक बनाना, That means NCF की पांच लाइन आपको अपने दिमाग में सेट कर लेना है। आइए आपको दिखाते हैं कुछ नीचे की कुछ बातें, क्या इसमें क्या आया हुआ था ये भी देख लो आप लोग। हावर्ड गार्डनर, हावर्ड गार्डनर दोस्तों इनकी बुद्धियां जो थी उनमें संबंधित कुछ बुद्धियां आई थी, जैसे कि एक होता है प्राकृतिक बुद्धि। आप जानते हो साइंटिस्ट होता ना, जो हमारे जो ये वैज्ञानिक होते हैं इनके अंदर प्राकृतिक बुद्धि होती है। तो ये दोस्तों हावर्ड गार्डनर, और मैंने आपको कल भी इसके बारे में कहा था, हावर्ड गार्डनर की कमी यही थी कि कई प्रकार की बुद्धियां होने के कारण इनका मापन नहीं हो सकता। इन्होंने कहा मनुष्य के अंदर दस तरह की बुद्धियां होती हैं। इन्होंने कहा मनुष्य के अंदर दस तरह की बुद्धियां हैं, लेकिन नौ बुद्धियां सो जाती हैं, एक बुद्धि ही जागृत हो पाती है जो उस व्यक्ति का वातावरण डिसाइड करता है। मतलब कहने का इन्होंने, इन्होंने बहुत अच्छी बात रखी कि मनुष्य के अंदर सच में दसों बुद्धियां होती हैं, लेकिन किसके अंदर कौन सी बुद्धि आएगी। अब किसी के अंदर नेता वाली बुद्धि आ गई, किसी के अंदर साइंटिस्ट वाली बुद्धि आ गई, किसी के अंदर आप जानते हो कि बीमा एजेंट टाइप बुद्धि आ गई। तो मतलब ये तो उस घर के वातावरण का, उस व्यक्ति का वातावरण डिसाइड करता है। कुछ बुद्धियां इनकी है, मैं आपको बता दूं जो बहुत फेमस है। अंतर्वैयक्तिक बुद्धि। अंतर्वैयक्तिक बुद्धि का मतलब होता है बच्चा, अगर व्यक्ति सामने वाले व्यक्ति के अंतर मन को पढ़कर उस व्यक्ति को बेवकूफ बना दे, उसे अंतर्वैयक्तिक बुद्धि कहते हैं। ध्यान रखना, अंतर्वैयक्तिक बुद्धि और भाषाई बुद्धि दोनों सेम होता है। कहा गया है ना, एक व्यक्ति भाषा बोलने में इतना माहिर हो कि सामने वाले व्यक्ति के आंसू निकाल दे। भाई साहब भागवत सुनाते हैं जो लोग, एक दिन का पैसा ना मिले तो भागवत सुनाना छोड़ दें, लेकिन इतनी तगड़ी बुद्धि है कि वो जब कथा सुनाते हैं तो आपकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। तो इनके अंदर भाषाई बुद्धि होती है, इनके अंदर अंतर्वैयक्तिक बुद्धि है। एलआईसी बीमा का एजेंट आप जानते ही हो, नेता हो गए, आपको सेकेंडों में बेवकूफ बना देते हैं लोग। बात करें दोस्तों, कुछ विकार भी आपके पेपर में आया था, कल की तरह सेम रिपीट हुआ है। डिसलेक्सिया आप लोग जानते ही हो, पठन विकार, पठन विकार डिसलेक्सिया होता है। डिसग्राफिया मैंने आपको बताया था, लेखन विकार है ये। और डिसकैलकुलिया जो कि आया नहीं था लेकिन जानते रहो, आंकिक अक्षमता, और जिसके अंदर ये तीनों विकार हों उसे डिस्प्रैक्सिया कहते हैं। समावेशी शिक्षा, थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक है दोस्तों ये। समावेशी शिक्षा में आपसे प्रश्न पूछा गया था। समावेशी शिक्षा मैंने आपको बताया, मेरी लाइन याद रखना, अगर आप चाय पीते हो ना तो जाहिर बात है उसके साथ ब्रेड भी याद आता है अगर आप डेली खा रहे हैं तो, और खाते ही होंगे आप, किसी दिन ब्रेड नहीं मिलेगा तो चाय आते ही आपके दिमाग में ब्रेड याद आता है। तो समावेशी शिक्षा अगर याद आए तो वैयक्तिक विभिन्नता भी याद आए, क्योंकि अभी आप लोग पढ़ रहे हो, ये भी तो समावेशी क्लास है, सैकड़ों की संख्या में, हजारों की संख्या में बच्चे देख रहे हैं। ये वैयक्तिक विभिन्नता है क्योंकि हर व्यक्ति का सीखने की क्षमता अलग है, हर व्यक्ति अलग होता है, उसके बोलने की, उसके समझने की, उसकी सीखने की क्षमता अलग होती है। यही होता है समावेशी शिक्षा, इसी को कहते हैं वैयक्तिक विभिन्नता। नैतिक विकास आप लोग जानते हो, लॉरेंस कोहलबर्ग, लॉरेंस कोहलबर्ग दिमाग में सेट रखना आपको, ये बातें आपको दिमाग में बिल्कुल सेट रखना है। मोर से संबंधित प्रश्न आपका आया था तो आपको पढ़कर जाना है। मोर से संबंधित प्रश्न क्या, हाँ सीसीई का दोस्तों फुल फॉर्म आया था, जरा आप जरूर देखें इसको। सीसीई का फुल फॉर्म होता है कंटिन्यूअस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन, मतलब सतत और व्यापक मूल्यांकन। मैंने आपको बताया है इसका मतलब होता है दोस्तों सतत, और इसका पूरे का मतलब हो गया व्यापक। कॉम्प्रिहेंसिव का मतलब होता है व्यापक और इवैल्यूएशन का मतलब मूल्यांकन। तो सतत मूल्यांकन में दोस्तों एक चीज ध्यान रखना, सतत मूल्यांकन का मतलब आपके अंदर के डर को समाप्त करना। जैसे आज के जमाने में क्या होता है, F A one, F A two, F A three, F A four, यानी formative assessment one, formative assessment two, यानी जो उनका टेस्ट एग्जाम होता है। और आपके हमारे अपने जमाने में क्या हुआ करता है, हुआ करता था दोस्तों यूनिट टेस्ट हुआ करते थे, तो वो सतत मूल्यांकन है। लेकिन व्यापक मूल्यांकन में व्यक्ति के हर पहलू का मूल्यांकन होगा। आप जानते ही हैं हर पहलू में सतत मूल्यांकन तो आ ही जाएगा, उसकी चारित्रिक गतिविधि, उसकी खेल की गतिविधि, यानी हर पहलू यहां पे शामिल है। विश्व योग दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों? 21 जून, यह भी प्रश्न था, मोर मैंने बता ही दिया है। और ये पारक का जो फुल फॉर्म पूछा गया है दोस्तों, इसका फुल फॉर्म आपको ध्यान देना है, क्या है? परफॉर्मेंस असेसमेंट, पी से परफॉर्मेंस, ए से असेसमेंट, आर से रिव्यू, और ए से एनालिसिस, के से नॉलेज, और एच से आपका होता है होलिस्टिक डेवलपमेंट। पूरा या आपका यहां तक है ये। तो ये इसका फुल फॉर्म हो गया। तो ये कुछ प्रमुख बिंदु आए थे और मैं आपको लास्ट में कुछ बात कहना चाहूंगा दोस्तों। आप लोग शाम को 9:20 पर डेली जुड़िए, आपको 9:20 या 9:30 पर आपको डेली जो मैं जब तक आपका पेपर नहीं हो रहा है, आप डेली अगर इतना भी देख लोगे तो पास होने की गारंटी हम कहते हैं, आराम से पास हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी।
ये आपके पेपर का एक सार था। और हाँ, हिंदी में दोस्तों जो आपका हिंदी जो आपकी आई थी पैडागॉजी, वही भाषा के कौशल और उसमें भाषा अर्जन से संबंधित, अधिगम से संबंधित एक प्रश्न था। और बात करें गणित की, गणित में दोस्तों जो पैडागॉजी था, पैडागॉजी में मैं कहता हूं कि जो छोटी छोटी संप्रत्यय, ग्रिड पेपर, ग्रिड पेपर का प्रयोग हम लोग वहां करते हैं जहां पर भिन्नों की तुलना करनी होती है। अगर मैं कहूं एक बटा चार बड़ा है कि एक बटा पांच बड़ा है, तो ऐसी चीजों को समझाना है तो ग्रिड पेपर पे करवाना। और अगर जोड़ घटाव में समस्या आ रही है तो आलेख पेपर यानी ग्राफ पेपर पे करवाना। ये कुछ खास पॉइंट है जो आपको दोस्तों दिमाग में सेट रखना है। दूसरी सबसे खास बात आपके सामने मैं रखूं, अब एक जो सवाल आपके मन में चलता है कि सर जी ये जो आलेख पेपर है, मैं यहां आपका दो नंबर क्लियर करा देता हूं। आलेख पेपर या ग्राफ पेपर, दोनों का मतलब एक ही होता है। आलेख लिखा होगा या ग्राफ पेपर लिखा होगा, दोस्तों दोनों का मतलब एक ही होता है। यहां मैं आपको दिखा देता हूं, थोड़ा यहां जगह है पूरा। तो आलेख हो या ग्राफ हो, दोनों का मतलब दोस्तों एक ही होता है। इनका प्रयोग अगर बच्चा इस तरह की गलती कर रहा है, दशमलव तीन बराबर कहता है दशमलव दस, तो मानकर चलिए अगर ऐसी समस्याएं उसको आ रही हैं, यानी जोड़ने, घटाने, गुणा करने, भाग करने, अब भाई मान लीजिए चार धन पांच बराबर वो कह रहा है दस, तो इस तरह की समस्याओं को अगर आपको दूर करना है, इस तरह की समस्याओं को अगर निपटना है इससे, तो आप ध्यान रखना, मैं जो आपको बात अभी बोला, आलेख पेपर या आप ग्राफ पेपर का प्रयोग करेंगे, और ग्रिड पेपर का प्रयोग केवल भिन्नों की तुलना करने के लिए, समझ रहे हैं ना। ग्रिड पेपर का प्रयोग हम लोग भिन्नों की तुलना करने के लिए करते हैं। हाँ, संस्कृत की भी बात आपसे कर लेते हैं। संस्कृत में दोस्तों कुछ वर्ड मैं आपको बता देता हूं जो आज आया हुआ था। जैसे मैंने क्या कहा था, मैंने कहा था दोस्तों कि संस्कृत के कुछ वर्ड आपको ध्यान रखना है, जैसे अर्थबोध, इससे दो प्रश्न था। जिस भी ऑप्शन में आपको अर्थबोध दिखे उसे पॉजिटिव मान के चलिएगा, समझ रहे हैं बात को, ध्यान रखना। संस्कृत की जो पेडागॉजी होती है, यहां पे बच्चा और शिक्षक दोनों महत्वपूर्ण है, तो बाल केंद्रित और शिक्षक केंद्रित ये दोनों होता है। तो ये थे कुछ आज के प्रश्न। आज का पेपर भी दोस्तों आपका, आप कह सकते हो बिल्कुल मॉडरेट लेवल का था, अच्छा प्रश्न था और आप बेहतर स्कोरिंग आज भी आप करके आए होंगे, मुझे पूरी उम्मीद है। जिनका पेपर रहा होगा वो कमेंट बॉक्स में अपनी जवाब जरूर लिखिएगा कि आप कितना नंबर करके आए, और जिनका होना है वो ये बताएंगे कि आपको कौन से टॉपिक इसमें से नहीं आए, ये आप जरूर कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। और अगर आप पहली बार विजिट किए हैं चैनल पे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।
और शेयर करेंगे तो हमारे लिए काफ़ी मोटिवेशन की बात होगी। खैर ये सब चीज़ें आप कर देंगे, मैं ऐसा उम्मीद करता हूँ। तो बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। Thank you so much. मिलते हैं फिर एक नए सेशन में। Thank you so much, धन्यवाद।